तो डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में बात करेंगे B.A 5th Semester के हिंदी के फर्स्ट पेपर के यूनिट सेकेंड के most important question and answer के बारे में। तो जो भी स्टूडेंट B.A 3rd ईयर यानी कि B.A तृतीय वर्ष के हैं और उनका सेमेस्टर 5 है यानी कि पाँचवा सेमेस्टर है और उनका सब्जेक्ट हिंदी और प्रश्न पत्र फर्स्ट है जिसका नाम है साहित्यिक शास्त्र और हिंदी आलोचना, ठीक है। उसी के बारे में आज की इस वीडियो हम क्वेश्चन एंड आंसर दोनों बताने वाले हैं, क्योंकि हमारी क्वेश्चन आंसर वाली सीरीज स्टार्ट हो चुकी है। इसमें आपको इस वीडियो में क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, आंसर भी देखने को मिलेंगे और वो क्वेश्चन भी हम आपको बताएंगे और उसका उत्तर भी बताएंगे जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, जो हमेशा आते हैं, इस बार भी आएंगे उनको भी बताएंगे, ठीक है। तो इस वीडियो में मैं आपको बता दे रहा हूँ कि सेकेंड यूनिट से संबंधित क्वेश्चन हम आपको बताने वाले हैं। इससे पहले हमने पूरा का पूरा सिलेबस कवर कर रखा है और जो पूरा सिलेबस वो 8 चैप्टर में डिवाइड है यानी कि 8 यूनिट में, ठीक है। और उन्हीं 8 चैप्टर यूनिट से जुड़े क्वेश्चन आते हैं। तो पहला यूनिट हमने कवर कर रखा, फर्स्ट यूनिट से जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं वो मैंने आपको बता दिए। अब सेकेंड यूनिट से संबंधित जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं, जितने पूछे गए हैं आज तक, वो मैं आपको बताने वाला हूँ, यहीं से आएंगे। तो सेकेंड यूनिट से संबंधित क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं, ठीक है। इसी तरह हम थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ, इसी तरह पूरे एट्थ कवर करेंगे। तो आज की इस वीडियो का जो पहला प्रश्न है कि अलंकार सिद्धांत किसे कहते हैं, तो सबसे पहले अलंकार के बारे में जानिए, ठीक है। तो ध्यान से सुनेंगे। क्वेश्चन मतलब उत्तर है कि काव्य की शोभा बढ़ाने वाले धर्म को अलंकार कहते हैं। काव्य की शोभा मतलब काव्य का मतलब होता है रचना या फिर कविता या फिर किसी भी कवि के द्वारा लिखी गई कोई रचना या पुस्तक या फिर कविता, उसमें अगर कोई चीज़ शोभा बढ़ा रहा है तो उस चीज़ को हम अलंकार कहते हैं, ठीक है। जैसे कि ध्यान से सुनेंगे, वह साधन जिसके द्वारा शोभा उत्पन्न किया जाए अथवा बड़ाई की जाए वो अलंकार होता है। मतलब कि वह जरिया, वह चीज़ जिसके द्वारा किसी चीज़ की शोभा उत्पन्न हो रही हो और उसकी बड़ाई की जा रही हो, ठीक है। बड़ाई का मतलब आप लोग समझते हैं ना, वाह वाही की जाए, ठीक है, उसको हम अलंकार कहे, कहते हैं, यानी कि जिसकी तारीफ की जाए। अर्थात ध्यान से सुनेंगे, इसका मतलब यह है कि जैसे बिना आभूषण के, यानी कि बिना आभूषण के, बिना मेकअप के, बिना मतलब कि सोना चांदी जो भी महिलाएं पहनती, मेकअप करती हैं, उनका पूरा सामान, उसके बिना स्त्री के मुख में सौंदर्य नहीं आ सकता। उसी प्रकार बिना अलंकार के काव्य में चमत्कार नहीं आ सकता। मतलब कि जैसे कि सिंपल कोई महिला है, अगर वो मेकअप नहीं करेगी, वो सजेगी नहीं, तैयार नहीं होगी तो वो अच्छी नहीं लगेगी। उसी तरह, उसी तरह अगर अलंकार मतलब कि काव्य में अगर अलंकार नहीं है, काव्य में यानी कोई भी रचना में अलंकार नहीं है तो उसमें चमत्कार नहीं आ सकता, ठीक है। तो इस बात को ध्यान रखें, यानी कि काव्य और रचना में अलंकार होना जरूरी है, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे, बेसिक उत्तर है, ठीक है। ये सब क्वेश्चन आप सभी के लिए मैंने तैयार किए हैं खुद से, लेकिन क्वेश्चन जो है ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, खुद से मैंने आप लोगों के लिए तैयार किए हैं। क्वेश्चन इस हिसाब से हैं जो पिछले वर्ष में कई बार पूछे गए हैं, उनको तै-, मैंने नोट किया है। फिर जो एग्जाम में बार बार रिपीट हो रहे हैं उनको मैंने तैयार मतलब कि नोट किया है, फिर उसके हिसाब से मैं क्वेश्चन आंसर प्रस्तुत कर रहा हूँ, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि अलंकार सिद्धांत के प्रवर्तक कौन थे।
अलंकार जो सिद्धांत है इसके प्रवर्तक मतलब कि फादर एक तरीके से पितामह बोल सकते हैं। तो ध्यान से सुनेंगे कि आचार्य भरत मुनि के बाद प्रथम आचार्य भामह ही हैं। काव्य शास्त्र पर काव्यालंकार नामक ग्रंथ उपलब्ध है। यह अलंकार शास्त्र का प्रथम उपलब्ध ग्रंथ है जो बिसन, ठीक है, विंशति बीसवीं शताब्दी के आरंभ में प्रकाशित हुआ था। इन्हें अलंकार संप्रदाय का जनक कहते हैं। शब्दार्थ सहितो काव्यम इनकी सर्वाधिक प्रसिद्ध काव्य की परिभाषा है। तो कहने का मतलब ये है कि अलंकार सिद्धांत के प्रवर्तक जो हैं वो आचार्य भरत मुनि के बाद प्रथम जो आचार्य हैं वो भामह ही हैं। अलंकार प्रवर्तक, अलंकार सिद्धांत के प्रवर्तक कौन? भामह। और काव्य शास्त्र पर काव्यालंकार नामक ग्रंथ उपलब्ध है। कौन सा? काव्यालंकार नामक ग्रंथ उपलब्ध है। यह अलंकार शास्त्र का प्रथम उपलब्ध ग्रंथ था। कौन सा था? यह अलंकार शास्त्र का प्रथम उपलब्ध ग्रंथ था। ठीक है, ध्यान से सुनेंगे, जो कि बीसवीं शताब्दी में प्रकाशित हुआ या फिर इसकी शुरुआत हुई। ठीक है, और इन्हें अलंकार संप्रदाय का जनक कहा जाता है। किसे? भामह को ध्यान रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि अलंकार किसे कहते हैं और अलंकार कितने प्रकार के होते हैं। हालांकि अलंकार की परिभाषा मैंने प्रस्तुत कर दी आप लोगों के समस्त। अब प्रकार की बात कर रहा तो उसके बारे में जान लेते हैं। अलंकार कितने प्रकार के होते हैं उनकी परिभाषा, तो परिभाषा मैंने ऊपर आपको बताई दी है। हिंदी के मुख्य रूप से सात अलंकार होते हैं जिनके नाम इस प्रकार हैं। पहला है प्रकार सुनिए अलंकार के: अनुप्रास अलंकार, उपमा, यमक, रूपक, श्लेष, अति, ठीक है, अतिशयोक्ति और उत्प्रेक्षा अलंकार। ठीक है, तो आप आठवीं क्लास से ही अनुप्रास, यमक, कनक मतलब कि यमक और रूपक ये सब अलंकार पढ़ते आ रहे हैं। तो इनके बारे में आपको एक बार पॉलिश करने की ज़रूरत है, मतलब एक बार रिवीजन करने की ज़रूरत है, बस आपको ऐसा ही याद होगा। ठीक है, तो ये हैं सात प्रकार के अलंकार जिनको ध्यान रखना है। अब अगला प्रश्न है कि रीत सिद्धांत किसे कहते हैं। ऐसे प्रश्न देखने को मिलता है कि रीत सिद्धांत किसे कहते हैं, तो रीत सिद्धांत के बारे में जान लीजिए। ध्यान सुनेंगे, रीत सिद्धांत, रीत शब्द का सामान्य अर्थ होता है ढंग, शैली, प्रकार, मार्ग अथवा प्रणाली। यानी कि रीत सिद्धांत, रीत शब्द का जो सामान्य मतलब होता है, आप लोग ढंग कह सकते हैं, तरीका कह सकते हैं, शैली कह सकते हैं, प्रकार कह सकते हैं, मार्ग कह सकते हैं, प्रणाली कह सकते हैं। रीत शब्द की जो उत्पत्ति है वो रियते गमेते ने, ठीक है, गमे ते ने ने तिरीति, अर्थात मार्ग जिसके द्वारा गमन किया गया या फिर गमन किया जाए उसको हम लोग रीत कहेंगे। रीत निरूपक आचार्य के वामन की, यानी कि आचार्य जो वामन है इनकी देन सर्वाधिक है। इन्होंने रीत को काव्य की आत्मा माना है। कौन? आचार्य वामन ने। तो इस प्रकार बेसिक परिचय लिखेंगे इसका।
अगला है कि रीत किसे कहते हैं और कितने प्रकार के होते हैं। तो रीति की परिभाषा जानिए और रीति के प्रकार जानिए, ठीक है। तो रीति के परिभाषा ऊपर मैंने आप लोगों को बता ही दी है, ठीक है। रीति का सामान्य जो अर्थ होता है शैली, प्रकार, मार्ग और प्रणाली होता है। और रीति शब्द की जो उत्पत्ति है वो रीते गमित ने, ठीक है, ने तेरीत अर्थात मा, अर्थात मार्ग हुई, मार्ग से हुई है, जिसके द्वारा गमन किया जगह जाए उसी से इसकी उत्पत्ति हुई है। और इसके जो निरूपक हैं वो आचार्य वामन जी हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर क्वेश्चन रीत किसे कहते हैं उसके बारे में जानेंगे, उसके बाद प्रकार जानेंगे। तो आचार्य वामन ने रीत के तीन भेद तय किए हैं, ठीक है, वैद वीर, ठीक है, विरवी रीत, वैद वैद विरवी रीति और गौड़ी रीत और पंचचाली रीति, ठीक है, ये तीन भेद तय किए हैं, ध्यान रखेंगे। और आचार्य दंडी केवल दो ही भेद मानते हैं, वामन ने तीन माने हैं और आचार्य दंडी ने केवल दो ही भेद माने हैं। वे पंजाल का समर्थन नहीं करते, दंडी रीति के स्थान पर मार्ग शब्द का प्रयोग करते हैं। परवर्ती आचार्यों ने रीति के तीन से भी अधिक भेद स्थापित किए गए, यानी कि अलग-अलग विद्वान और अलग-अलग आचार्यों के अनुसार अलग-अलग प्रकार बताए गए हैं रीत के, लेकिन आप इस तरह लिख सकते हैं कि इन्होंने इतने माने, इन्होंने इतने माने। उसके बाद अगला प्रश्न है कि रीत सिद्धांत के प्रवर्तक, जो कि मैं आपको बता ही चुका हूँ, रीत सिद्धांत के प्रवर्तक आचार्य वामन जी हैं, ठीक है, ध्यान रखेंगे। रस सिद्धांत के बारे में क्वेश्चन आएगा कि रस सिद्धांत बताइए क्या होता है। ध्यान से सुन लीजिए, रस सिद्धांत जो है ये भारतीय संस्कृत में सौंदर्य यानी सुंदरता, सुंदरता का, का लक्ष्य बिंदु सुंदरता ना होकर रस है, या काव्य का मूल जरिया या फिर आधार है, डिपेंडेंट है, प्राण तत्व अथवा आत्मा है, यानी कि प्राण भी है या फिर आप लोग आत्मा कह सकते हैं, ठीक है। तो यह काव्य का मूल आधार यानी कि जो रचना होती है या फिर जो कविता होती है, जो कृति होती है, उसका प्राण अथवा आत्मा होता है, ठीक है। रस आनंद का स्रोत है, किस चीज़ का? हैप्पीनेस का, आनंद का, एंजॉय का, जिसको आप लोग बोलते हैं, आनंद का स्रोत है रस, ठीक है। जिसकी संगीत में उत्पत्ति शब्द, लय, स्वर एवं ताल से होती है। जिसकी संगीत में उत्पत्ति जो है, जब भाई संगीत होगा तो उसमें लय होगा, स्वर भी होगा और ताल भी होगी, उसी से इसकी उत्पत्ति हुई है। सभी कलाओं में व्याप्त होने के कारण इसे रसानुभूत, आनंदानुभूत प्राप्त कराने वाला लक्ष्य या फिर प्राप्त कराने वाला लक्ष्य माना गया है। तो इस प्रकार लिखेंगे रस सिद्धांत के बारे में परिचय। उसके बाद अगला क्वेश्चन, रस सिद्धांत से आप क्या समझते हैं? ऊपर भी परिभाषा रस सिद्धांत की थी, लेकिन यहाँ पर भी रस सिद्धांत की परिभाषा लेकिन कुछ अलग है। तो है मतलब दोनों का उत्तर आप ये लिखें वो लिखें, दोनों एक ही है, लेकिन आप लोग इसको भी लिख सकते हैं उसको भी लिख सकते हैं, है दोनों एक ही, ठीक है। उसके बाद रस सिद्धांत के जनक, तो रस सिद्धांत के जनक का नाम सुन लीजिए। रस सिद्धांत हिंदी के विख्यात साहित्यकार नागेंद्र द्वारा रचित एक काव्यशास्त्र है। रस सिद्धांत जो है हिंदी के बहुत ही प्रमुख साहित्यकार नगे, ठीक है, नगेंद्र जो कि एक कवि हैं, लेखक हैं, इनके द्वारा रचित, इनके द्वारा लिखा गया काव्यशास्त्र है, जिसके लिए उन्हें सन 1965 में साहित्यिक अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था, यानी कि उनको पुरस्कार भी दिया गया था, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे, नगेंद्र वर्मा जी इसके रचनाकार हैं और इनको उन्नीस सौ पैंसठ में इसके लिए पुरस्कृत भी किया गया था, मतलब पुरस्कार भी दिया गया था। अब क्वेश्चन है कि ध्वनि सिद्धांत किसे कहते हैं, तो ध्वनि सिद्धांत के बारे में जान लीजिए। ध्वनि सिद्धांत की परिभाषा लिखेंगे कि भारतीय काव्यशास्त्र का एक संप्रदाय है। ध्वनि सिद्धांत जो है वो भारतीय काव्यशास्त्र यानी कि जो रचनाएं होती हैं उसके विज्ञान का एक संप्रदाय है। भारतीय काव्यशास्त्र के विभिन्न सिद्धांतों में यह सबसे प्रबल एवं महत्वपूर्ण सिद्धांत है। कौन सा? ध्वनि सिद्धांत। अर्थात काव्य की आत्मा ध्वनि है, ध्वनि है, काव्य की जो आत्मा है वो ध्वनि है, ऐसा मेरे पूर्ववर्ती विद्वानों का भी मत है। मतलब कि बहुत सारे विद्वानों ने कहा है कि जो काव्य की आत्मा है वो ध्वनि को माना है, ठीक है। और अलग-अलग कवियों ने अलग-अलग चीज़ें मानी हैं, अलग-अलग विद्वानों ने अलग-अलग बात कही है, लेकिन कुछ विद्वान ने काव्य यानी रचना की आत्मा ध्वनि को माना है, ठीक है। अगला है कि ध्वनि सिद्धांत के भेद के बारे में बताइए, तो ध्यान से सुनेंगे इसका उत्तर। आ, एक मिनट। सारे विद्वान के अलग-अलग मत हैं, अलग-अलग लोगों ने अलग-अलग भेद बताए हैं, लेकिन ध्यान से सुनेंगे। आनंदा वर्धन जी हैं, इन्हों इनके द्वारा प्रस्तुत ध्वनि के भेदों, भेदों भेदों को आगे बढ़ते हुए मम्मट ने ध्वनि काव्य के पहले इक्यावन प्रमुख भेद माने हैं, जो परस्पर संयोजन द्वारा कई सस, ठीक है, सशस्त्र तक जा पहुँचते हैं, किंतु इनमें पांच भेद ही प्रमुख हैं, ठीक है। लेकिन ये क्वेश्चन मतलब कि भेद के बारे में इसमें बहुत सारे असमंजस हैं, इसलिए क्वेश्चन को इग्नोर करना बनता है। बहुत लोगों के अलग-अलग असमंजस मतलब कि अलग-अलग विचार हैं। कुछ लोग इस, कुछ विद्वानों ने इक्यावन प्रमुख भेद माने हैं और कुछ ने प्रमुख भेद पाँच ही माने हैं। तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर पांच भेदों के बारे में बताया गया। अगर आपकी इच्छा तैयार कर सकते हैं, हालांकि क्वेश्चन हमेशा नहीं रिपीट होता, कभी कभार आ जाता है। ध्वनि सिद्धांत के प्रवर्तक कौन है? तो ध्वनि सिद्धांत के प्रवर्तक आनंद वर्धन जी हैं, ध्यान रखेंगे, ठीक है। और काव्यशास्त्र में ध्वनि संप्रदाय के प्रवर्तक के रूप में प्रसिद्ध है, ठीक है, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है। उसके बाद अगला प्रश्न है कि वक्रोक्त सिद्धांत से क्या आशय, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वक्रोक्त सिद्धांत के प्रवर्तक कुंतक हैं और कुंतक ने अपने ग्रंथ वक्रोक्त, ठीक है, जीवात्मा में वक्रोक्त को काव्य की आत्मा कहा है। उन्होंने वक्रोक्त के अंतर्गत सभी काव्य सिद्धांतों का समाहार करते हुए समस्त काव्यांगों, वर्ण चमत्कार, शब्द सौंदर्य, विषय वस्तु की रमणीयता, अप्रस्तुत विधान प्रबंध, कल्पना आदि को उचित स्थान दिया है, यानी कि इनको मुख्य स्थान दिया है। किन किन चीज़ों को फिर से सुन लीजिए। वर्ण चमत्कार को, यानी कि जिससे कोई, कोई वर्ण है उससे चमत्कार हो जाए, शब्द जो होते हैं उनसे सुंदरता दिखे, ठीक है। तो इन सब चीज़ों को इन्होंने उच्च स्थान दिया है, या फिर आप लोग कह सकते हैं कि उचित स्थान दिया है, बड़ा स्थान दिया है, ठीक है। किसने?
प्रवर्तक वक्रोक्त सिद्धांत के प्रवर्तक कुंतक जी ने, ठीक है। अगला है कि वक्रोक्त सिद्धांत के कितने भेद हैं? तो वक्रोक्त सिद्धांत के प्रमुख छह भेद यहाँ पर प्रस्तुत हैं, जिसमें से पहला है ऋण वक्रता, पर्याय वक्रता, उपचार एवं विशेषण वक्रता, इसी के भेद हैं। और अगला है समृत वक्रता, लिंग वक्रता, क्रिया वैचित्र्य विक्रेता और वृत्त वैचित्र्य वक्रता। तो ये कुछ प्रमुख भेद हैं जिनको ध्यान रखेंगे। इसी तरह के प्रश्न आपकी परीक्षा में देखने को मिलेंगे। एक दो प्रश्न और हैं और इसके उत्तर हैं। इसको मैं पूरी पूरी पीडीएफ आपको क्वेश्चन आंसर वाली टेलीग्राम व्हाट्सएप पे डाल दूंगा, तो आप लोग वहां से डाउनलोड करके तैयारी कर लीजिएगा। लेकिन ये पीडीएफ उन्हीं को मिलेंगे जो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम व्हाट्सएप का लिंक दिया गया, उससे ज्वाइन होकर मैसेज करेंगे उन्हीं को, ठीक है। बाकी अभी धीरे धीरे शुरुआत है आपके एग्जाम की तैयारी की, और भी बेहतरीन तरीके से कराएंगे। अभी कुछ कुछ क्वेश्चन प्रोवाइड कर रहे हैं ताकि आप धीरे धीरे एग्जाम की तैयारी कर सकें। बाकी जल्दी क्वेश्चन आंसर वाली और भी तगड़ी तगड़ी वीडियो आएंगी जो कि आपको मिलेंगी, ठीक है। और ये आपका अपना ही चैनल success2u है, सब्सक्राइब कर लीजिएगा। एक ही बार वीडियो को देखने से हर एक क्वेश्चन का उत्तर नहीं आप लोग समझ पाएंगे, ना तैयार हो पाएगा। कम से कम तीन से चार बार वीडियो को देखें तभी आपको अच्छे समझ में आएगा आंसर, वरना एक साल या फिर छः महीने की जो आप लोगों का सिलेबस होता है, आप लोग एक ही दिन में पढ़ाई करके दूसरे दिन एग्जाम दे सकते हैं ना, दे सकते हैं कि नहीं दे सकते? लेकिन ऐसा नहीं है, हर चीज़ आपके माइंड में नहीं सेट हो पाती, वरना एक ही दो महीने का आ, पूरा का पूरा हर एक दो महीने पे एग्जाम करा लिया जाए और एक साल के अंदर ही जो तीन साल लगते हैं बीए करने में, एक ही साल के अंदर तीनों साल की डिग्री देकर आप लोगों को रवा कर दिया जाए कि जाइए नौकरी करिए, जो भी करना हो करिए। तो भाई कोई चीज़ समझने में और जानने में आपको कुछ टाइम तो लगेगा लगेगा। तो उसी तरह वीडियो है, बाकी सपोर्ट पूरी तरह करेंगे, पीडीएफ नोट्स भी देंगे, तैयारी आप करते रहिए। मिलते हैं एक और नई वीडियो। जय हिंद।